Hello friends, welcome to my channel Ram technical help. So friends, अगर आप विंडोज़ 10 यूज़ कर रहे हैं या फिर Windows 7 यूज़ कर रहे हैं या फिर कोई अदर विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं और आपके यहाँ पर Windows system assessment tool has stopped working एक ऐसा एरर आ रहा है जब आप कोई प्रोग्राम रन करते हो या फिर आपने स्क्रीन ऐसे ही छोड़ दिया आपका, तो कई बार क्या होता है कि आपके यहाँ पर एक ऐसा एरर आ जाता है विंडोज़ सिस्टम असिस्टमेंट टूल। ये एरर आपको कैसे फिक्स करना है हम लोग सभी इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो हर टाइप का आपको यहाँ पर वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर जो ये स्टार्ट बटन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर अगर आपके पास विंडोज़ 10 है या फिर Windows 7 है, अगर आप विंडोज़ 8 10 पर भी आपको सेम प्रॉब्लम आ रहा है तो आप सेम स्टेप्स कर लीजिए, यहाँ पर वो आपको फिक्स हो जाएगा आपका जो एरर है। यहाँ पर आपको क्या करना है, विंडोज़ प्रेस करना है और रन, यहाँ पर रन टाइप करना है। या फिर आपके अगर सिस्टम के अंदर ऐसा यूआई नहीं आ रहा है तो आप राइट क्लिक करोगे और यहाँ पर आपको एक रन का ऑप्शन दिख जाएगा, तो वहाँ पर भी आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर हम लोग रन ओपन करेंगे या फिर Windows plus R, okay, Windows plus R keyboard से प्रेस करोगे तो ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक टाइप करना है R E G E D I T, आपको रजिस्ट्री ओपन करना है। ये इशू फिक्स करने के लिए हम लोग रजिस्ट्री ओपन करेंगे। ये इसको मैं थोड़ा साइड में कर देता हूँ। यहाँ पर जो आपका पहला ही की है class root, H K E Y classes root, ये आपको एक्सपेंड कर लेना है। ओके, यहाँ पर आपको एक स्टार मिलेगा, यहाँ पर देख पा रहे हो कि यहाँ पर एक स्टार है, यहाँ पर इसको एक्सपेंड कर लेना है आपको। और ये थर्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और इसको भी एक्सपेंड कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, कंटेस्ट मेनू हैंडलर, ये वाला जो पहले वाला है इसको एक्सपेंड कर लीजिए आप। एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ और दो ऑप्शन मिलेंगे, ये विनरार और विनरार 32। आपको क्या करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करना है और इन दोनों को डिलीट कर देना है। ये किया डिलीट, इसके बाद डिलीट। ओके, ये आपका फर्स्ट सॉल्यूशन हो गया कि आप यहाँ पर ऐसा करने के बाद एक बार आपका सिस्टम है जो रिस्टार्ट करके आ जाइए और यहाँ पर देख लेना कि आपका जो एरर है वो अभी भी आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर ये एरर आपका फिक्स हो जाएगा। अगर आपका एरर इससे भी फिक्स नहीं हो रहा है तो हम लोग सेकंड सॉल्यूशन पर जाएंगे। सेकंड पर आपको क्या करना है, आपको कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने एक ब्राउजर ओपन कर लिया है मोजिला, और यहाँ पर आपको सी क्लीनर डाउनलोड, ठीक है, ये आपको यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड पर जैसे यहाँ पर कि गूगल में आपने सर्च किया तो आपके पास पहला ही लिंक ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए।
कुकीज वगैरह एक्सेप्ट करने के लिए बोलेगा आपको, वहाँ पर एक्सेप्ट कर लीजिए। और यहाँ पर आपको ये, अ, फ्री ट्रायल वर्जन डाउनलोड करना है। ओके, यहाँ पर आपका ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपका सिस्टम है जहाँ पर ये एरर आ रहा है आपको, यहाँ पर वो सेटअप मैंने कॉपी कर लिया है और इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लेना है, यस कर देना है इसको। यहाँ पर ये, अ, अनपैक हो रहा है इंस्टॉलेशन के लिए। यहाँ पर इस पर आपको, अ, इंस्टॉल बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये अनचेक कर दीजिए बॉक्स और run cleaner, C cleaner, start my trial. Okay, इसके बाद आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा नीचे की तरफ, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर इसके बाद आपको क्या करना है, स्कैन फॉर इश्यूज के पर क्लिक कर देना है। ओके, इसको मैं अभी बंद कर देता हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, रिव्यू सिलेक्ट इश्यूज, आपको यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक कर देना है। और do you want to back registry before making change, no कर देना है इसको, या फिर येस करके आप रजिस्ट्री का बैकअप भी ले सकते हो। जैसे मैंने येस किया तो यहाँ पर आपकी जितने भी सारे रजिस्ट्री है आप यहाँ पर उसका बैकअप ले सकते हो, उसको सेव कर देना। और फिक्स ऑल सिलेक्टेड इश्यूज आपको ये करना है, मतलब ये है कि आपने ये सब सिलेक्ट किए हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर ये जो फिक्स ऑल सिलेक्टेड इश्यूज पर क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पर जितने भी रजिस्ट्री से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आ रहा था आपको यहाँ पर उसने फिक्स कर दिया है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो लिस्ट में कुछ भी नहीं है, आपको नंबर ऑफ इश्यूज फाउंड तेरह और उन्होंने उसको कंप्लीट कर दिया है। ओके, इश्यू फिक्स्ड थर्टीन। आप इसको क्लोज कर दीजिए और यहाँ पर भी इसको क्लोज कर दीजिए। और एक बार जो आपका जो सिस्टम है वो रिस्टार्ट करके आ जाना है आपको, ठीक है। रिस्टार्ट करने के बाद आपको चेक करना है कि आपको सेम प्रॉब्लम आ रहा है या नहीं आ रहा है। आई होप ये आपका यहाँ पर अभी एरर नहीं आएगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Okay, thank you so much.